हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Saroj, मेरी Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे कि घर की ऐसी, घर की जो रेमेडीज़ होती हैं उनसे अपना कलर किस तरीके से फेयर कर सकते हैं, वो भी बिना खर्चे के, बिना आपको पार्लर जाए हुए आपका कलर इतना फेयर कर सकते हैं, इतना गोरा बना सकते हैं कि आपको कभी पार्लर की आवश्यकता है नहीं पड़ेगी जाने की। आपके हाथ पैरों का स्किन का कलर इतना साफ कर सकते हैं, इतना ग्लो आ सकता है आपके चेहरे के ऊपर, आपकी स्किन के ऊपर कि आप भी देख के दंग रह जाएंगे। और बिना खर्चे की चीज़ है और घर की ही रखी रेमेडी से बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे video पूरा एंड तक देखना। तो यहाँ पे मैंने Shampoo लिया है। Shampoo आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, जो आप Shampoo यूज में लेते होंगे वही आप Shampoo ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने Shampoo लिया है। यहाँ पे फिर मैंने एक कटोरी ली है। तो सबसे पहले हम Shampoo को बाहर निकालेंगे। आप एक बार के जो एक बार लगाएंगे इस रेमेडीज़ को तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एक बार में ही आपके हाथ पैर स्किन एकदम जो क्लियर हो जाएगी, एकदम क्लीन हो जाएगी, बिल्कुल अच्छे से साफ हो जाएगी। जो भी गंदगी होगी, जमा हुआ मैल होगा, कालापन होगा, धूप के कारण होगा, वैसे होगा, पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। तो ये रेमेडीज़ आपके लिए बहुत काम की चीज़ है, बहुत काम आने वाली है। तो फ्रेंड्स, इसको ज़रूर अप्लाई करें। और घर की ही में जो रेमेडीज़ का मतलब ये होता है कि आप घर की ही चीज़ों से अपना सुंदरता बढ़ा सकते हैं बिना पार्लर में गए हुए। क्योंकि फ्रेंड्स, पार्लर में जाते हैं तो बहुत ज़्यादा खर्चा लगता है, कोई भी क्रीम लगा देते हैं तो सौ से कम की नहीं आती है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप ये रेमेडी यूज में लेंगे तो आपके स्किन हमेशा के लिए ग्लो करेगा, कभी भी आपकी स्किन में छाइयाँ झुर्रियाँ नहीं पड़ेंगी। यहाँ पे मैंने लिया है हल्दी, ये मैंने कस्तूरी हल्दी ली है। कस्तूरी हल्दी मार्केट में बहुत ही ईजिली मिल जाती है, कोई भी शॉप पे जाएंगे तो आपको ये मिल जाएगी। क्योंकि फ्रेंड्स, कस्तूरी हल्दी में विटामिन भरपूर मात्रा से होता है और वो हमारे स्किन को साफ़ करने में बहुत हेल्प करता है। यहाँ पे मैंने लिया है नींबू। नींबू हमारे हाथ पैरों की गंदगी को, कालापन को दूर करता है। विटामिन सी भरपूर मात्रा से पाया जाता है नींबू में। तो फ्रेंड्स, नींबू हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो यहाँ पे मैंने आधा नींबू का जो चम्मच, आधी नींबू की चम्मच की रस मैंने डाला है इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, अगर आपके जैसे नींबू स्किन को नहीं सूट कर पाता है, जैसे किसी किसी की स्किन ऐसी होती है, बहुत नाजुक होती है, तो खट्टी चीज़ नहीं सूट कर पाती है, खुजली हो जाती है, दाने निकल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसको स्किप कर सकते हैं। आप इसके बदले में और कोई चीज़ डाल सकते हैं, इसमें एलोवेरा जेल डाल सकते हैं या और कोई भी चीज़ डाल, कॉफ़ी डाल सकते हैं।
तो मैं दो ऑप्शन दे रही हूँ कि आप नींबू नहीं सूट कर रहा है आपकी स्किन को, क्योंकि दोस्तों स्किन के ऊपर हम कोई भी चीज़ का रिस्क नहीं ले सकते। बट ये ऐसी नेचुरल चीज़ है फ्रेंड्स कि आपको फ़ायदा ही करेगा, कोई इससे साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। क्योंकि फ्रेंड्स हल्दी हमारे कटे दाग को भी ठीक करती है, कटे उटे को भी दाग जो हमारे लग जाती है चोट, उसमें भी हम हल्दी का यूज करते हैं। अगर हमारे अंदर की चोट होती है तब भी हम हल्दी का दूध पीता है, क्योंकि विटामिन भरपूर मात्रा से इसमें पाई जाती है हल्दी के अंदर। और बहुत ज़्यादा हम शादी पार्टी होती है, शादी में सबसे पहले हम हल्दी का यूज करते हैं, क्योंकि हल्दी हमारी सुंदरता बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो हमें हल्दी का यूज करना ही चाहिए स्किन के ऊपर, क्योंकि इससे हमारा कलर बहुत जल्दी निखर के आता है, बहुत जल्दी साफ होता है। तो मैंने लगाने का तरीका देख सकते हैं, मैंने आलू काट रखा था, तो आलू की हेल्प से हम इस तरीके से मसाज करेंगे हाथ पैरों पे। अगर फ्रेंड्स आप सोच रहे होंगे कि आप बहुत ज़्यादा कलर आपका साफ है कि मैं तो क्यों लगाऊं आलू ये चीज़ें, तो फ्रेंड्स उनके लिए भी इसको लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फ्रेंड्स उससे आपकी स्किन और भी नाजुक होगी, और भी सॉफ्ट होगी, और भी चमकदार बनेगी, और भी स्किन में ग्लो आएगा। और आपकी स्किन जैसे आपकी उम्र थोड़ी ज़्यादा हो रही है तो आपकी स्किन में बिल्कुल भी झुर्रियाँ नहीं पड़ेंगी और आपकी स्किन बिल्कुल बच्चों जैसे दिखेगी। जैसे छोटे बच्चों की स्किन बिल्कुल नाजुक होती है ना, बिल्कुल सॉफ्ट होती है, उस टाइप से आपकी स्किन रहेगी, बिल्कुल अच्छी रहेगी। तो फ्रेंड्स ये घर की ही बहुत ही अच्छी रेमेडी से इसका आप इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। आपको कभी पार्लर बाहर जाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। आप हफ्ते में दो बार लगा लीजिए फ्रेंड्स, दो बार में तो आपकी स्किन जो कोणियाँ होती हैं वहाँ पे थोड़े से काले धब्बे होते हैं, तो वहाँ पे इसको ज़्यादा रगड़ना है, जहाँ जहाँ आपको लगे कि यहाँ पे हमारे बहुत ज़्यादा धब्बे हैं। और फ्रेंड्स जैसे छाइयों से बहुत ज़्यादा लोग परेशान होते हैं तो इस पेस्ट को छाइयों पे भी लगा सकते हैं, क्योंकि हल्दी से छाइयाँ बहुत जल्दी कम होती हैं, बहुत स्पीड से कम होती हैं और इससे गोरापन बहुत जल्दी निखर के आता है। क्योंकि फ्रेंड्स हम दूल्हा को भी दुल्हन को भी यही चीज़ लगाते हैं, हल्दी का उपटन लगाते हैं, इसलिए लगाते हैं कि हमारे जो दूल्हा दुल्हन है बहुत सुंदर दिखे। तो यहाँ पे हम पैर पे भी इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स हमारे सबसे मेन खुले पैर ही होते हैं, हाथ और पैर और चेहरा होता है, तो हमें इन तीनों चीज़ों पे ही ज़्यादा इस्तेमाल करना रहता है, करना रह करना है, क्योंकि हम हाथ पैर जैसे धूप में जाते हैं, मिट्टी लगती है, वैसे भी खुले रहते हैं, तो इन दोनों चीज़ों में बहुत ज़्यादा कालापन हो जाता है, गंदगी जम जाती है, मेल जिसको बोलते हैं, धब्बे हो जाते हैं। तो मैंने हाथों पे पैरों पे दोनों पे अप्लाई किया है। साइड में ये देख सकते हैं काला काला हो जाता है, तो उस पर भी इसको लगाना है, रगड़ के लगाना है, क्योंकि वो देख सकते हैं आप एक दो दिन में ही आपका पूरा कालापन हाथ पैरों का स्किन का चला जाएगा और आपकी स्किन ऐसे चमकेगी जैसे आपने अभी अभी बहुत महँगा फेशियल किया हो, बहुत महँगी कोई चीज़ लगाई हो। तो फ्रेंड्स इसको ज़रूर आप फॉलो करें ज़रूर, और आपको कोई खर्चा भी नहीं करना पड़ेगा क्योंकि और नेचुरल रहेंगी ये हमेशा के लिए। आपको कोई ऐसे नहीं है कि आप दो दिन में आपका नेचुरलपन ख़त्म हो जाएगा, बिल्कुल भी नहीं है। तो अब इसको हम अच्छे से धो लेते हैं, बिना साबुन के धोएंगे अभी तो, तो रिजल्ट आपको एक बार में ही दिखेगा इसका। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं जो मेरी स्किन थी वो बिल्कुल एकदम सॉफ्ट मुलायम हो चुकी है और बहुत जैसे कच्ची स्किन हो जाती है इससे। तो फ्रेंड्स video अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही, thank you.